आपने बोला ना, एक चरण और बहुत चल गया है रुद्राक्ष पहनने का।
हम्म।
अब आप बोलते हो ना, मैं क्यों बोलता हूं कि ये राहु की दुनिया है। अब रुद्राक्ष लोग कहते हैं जी कि पहन लीजिए आप, पंचमुखी rudraksha is good for everyone. ठीक है, it is good for everyone, लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि एक तो सबसे पहले आप अपनी कुंडली के हिसाब से देखिए कि आपको कौन सा मुखी रुद्राक्ष सूट करता है, नहीं तो आपको नेगेटिव रिजल्ट दे सकता है। रुद्राक्ष, रुद्र, शिवा, अक्ष, आईज, तो आपको अगर वो प्रोटेक्टिवनेस चाहिए और अगर आपको लगता है कि यार मैं इसके लिए अब रुद्राक्ष के लिए पहले एस्ट्रोलॉजर के पास जाऊं फिर उससे पूछूं, तो मुझे खुद ही पहनना है, तो आप एक काम कीजिए, जो भी रुद्राक्ष आप धारण कर रहे हैं, पहनने वाले, उसको एक थ्रेड में डालिए और उसको बिल्कुल उसकी टॉप से पकड़ लीजिए थ्रेड को। अब देखिए क्या वो क्लॉकवाइज घूमता है अपने आप या एंटी क्लॉकवाइज, वो मूवमेंट करेगा। दो तीन मिनट वेट कीजिए, वो जरूर करेंगे। नहीं कर रहे हैं तो किसी टेबल के ऊपर अपने इस एल्बो को रेस्ट कर लीजिए और हाथ को ढीला बिल्कुल ऐसे पकड़ना। अगर वो क्लॉकवाइज घूमेंगे तो वो रुद्राक्ष आपको सूट करेंगे। तो जो आपने देखा कि क्लॉकवाइज रुद्राक्ष घूम रहा है उसको पहन लीजिए, लेकिन फिर भी आप फेसेस का ज्ञान जरूर लीजिए, गूगल करके मत कीजिए। गूगल आपके मेरे जैसे लोगों ने तो इन्फॉर्मेशन डाली है, वो उनकी ऑथेंटिसिटी क्या है।
गूगल किसी चीज को गलत बताता ही नहीं है।
<laughs> तो आपको पता है गलत मुखी रुद्राक्ष पहनने से आपकी फैमिली लाइफ डिस्ट्रॉय हो सकती है।
<laughs>
आप, आप बहुत ज्यादा स्पिरिचुअल वर्ल्ड में चले जाओगे तो बहुत एक तो अपनी ड्यूटीज को छोड़ दोगे।
हम्म।
इसलिए आपको बहुत सोच समझ के पहनना चाहिए रुद्राक्ष, नहीं तो एटलीस्ट क्लॉकवाइज तो जरूर कर लीजिए।
परफेक्ट।
बहुत सारे फेजेस को लेके रुद्राक्ष के बहुत सारे मिथ्स हैं, तो वो फेजेस कौन से मुखी, कौन सा मुखी रुद्राक्ष क्या करता है, इसको हम किसी बार डिटेल में पकड़ लेंगे।